हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के स्वर में बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड परीक्षा 2019 ताज़ा खबर, बोर्ड का हुआ ऐलान, हजारों छात्रों का रजिस्ट्रेशन हो सकता है रद्द। दोस्तों देखिए दसवीं बारहवीं के छात्र। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड परीक्षा 2019 में शामिल होने वाले छात्रों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। दोस्तों क्यों हो सकता है हज़ारों छात्रों का रजिस्ट्रेशन रद्द, जानते हैं इस वीडियो में। शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो बने रहिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों तो वीडियो के नीचे जो लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको दबा दीजिए। दबाने के बाद एक छोटा सा बेल आइकन आएगा, उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि कोई भी न्यूज़ हम आप लोगों से रिलेटेड डालें, यूपी बोर्ड से रिलेटेड डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। आने वाले दिनों में इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं दोस्तों, तो इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके घंटी दबा दें, ठीक है। तो चलिए जानते हैं दोस्तों क्यों यूपी बोर्ड में हज़ारों छात्रों का रजिस्ट्रेशन रद्द हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यूपी बोर्ड परीक्षा 2019 कैंसिल होंगे इंटर हाई स्कूल के इन हज़ारों छात्रों के रजिस्ट्रेशन। जानते हैं क्यों होगा दोस्तों, यहाँ पे बता दिया गया है। यूपी बोर्ड परीक्षा 2019 की तैयारी के तैयारियों के बीच नकल माफियाओं का खेल शुरू हो गया है। जहाँ दोस्तों नकल माफिया जो होता है वो खेल जो है अब शुरू होने वाला है या शुरू हो भी गया है। बोर्ड की तमाम सख्ती के बावजूद बड़ी संख्या में एक छात्र के दो दो स्कूल से रजिस्ट्रेशन कराया गया है, ताकि जहां नकल की सुविधा मिल सके वहां से परीक्षा दिलाकर पास कराया जा सके। तो देख सकते हैं दोस्तों, जो भी छात्र दो जगह से फॉर्म भरे हैं अपना या रजिस्ट्रेशन करवाया था, उसका जो है रजिस्ट्रेशन रद्द हो गया है और वो किसी भी स्कूल से मतलब परीक्षा नहीं दे पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं ये स्थिति जब तब है जबकि 2018 की परीक्षा में सतासी हज़ार से अधिक पंजीकरण निरस्त कर दिए किए जा चुके हैं, ठीक है, 2018 की परीक्षा में। और 2019 में तो सोच सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर बता दिया गया है कि यूपी बोर्ड परीक्षाओं की यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, बताया गया है कि बोर्ड परीक्षा के लिए कुल 12,888 अभ्यर्थियों ने के डबल रजिस्ट्रेशन मिले हैं, ठीक है। इनमें हाई स्कूल के अठारह सौ उनतीस और इंटर के ग्यारह हज़ार फिफ्टी नाइन पंजीकरण है। बोर्ड ने प्रयागराज, वाराणसी, मेरठ, बरेली और गोरखपुर क्षेत्रीय कार्यालय को डबल रजिस्ट्रेशन वाले अभ्यर्थियों की लिस्ट भेजकर उनकी पड़ताल करने को और फर्जी छात्रों के पंजीकरण निरस्त करने के निर्देश दिए हैं, ठीक है। देख सकते हैं दोस्तों, अगर आप लोग भी डबल रजिस्ट्रेशन किए हैं तो आपका भी रजिस्ट्रेशन जो है वो रद्द हो जाएगा और आप एग्जाम से वंचित रह जाएंगे। जो लोग नहीं किए हैं दोस्तों, जो लोग अपने आप पे भरोसा रखते हैं कि मैं अपने आप से पास हो जाऊंगा, तो उसको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो आराम से उसका एडमिट कार्ड भी आएगा और पास भी होगा, ठीक है। चलिए आगे जानते हैं दोस्तों क्या न्यूज आया है आप लोगों के लिए। देख सकते हैं यूपी बोर्ड परीक्षाओं को नकल विहीन करवाने के लिए शासन से लेकर शिक्षा विभाग अभी से जुट गया है। यानी यूपी बोर्ड परीक्षा 2019 में कितना भी चाहो कर लो दोस्तों, आप लोग चोरी नहीं कर पाओगे, ठीक है, जितने पहले हुआ करते थे 2017 तक। 2018 में जैसे ही योगी सरकार ने ऐलान किया कि अब परीक्षाओं में सीसीटीवी कैमरे और वॉइस रिकॉर्डिंग के साथ ही अब इस बार से राजधानी के सभी परीक्षार्थी बार कोडिंग वाली कॉपियों पर परीक्षा देंगे। यानी बार कोडिंग जैसी कर देगा तो उससे क्या होगा दोस्तों, पेंडिंग रिजल्ट नहीं होगा और सभी छात्रों का रिजल्ट अच्छा आएगा। जो लोग लिखेंगे उनका रिजल्ट तो ज़रूर बढ़िया आएगा और जो लोग चोरी करने के में है वो लोग उसका जो है रिजल्ट अच्छे नहीं आएंगे, ठीक है। जल्द ही परिषद इस बारे में नोटिफिकेशन जारी करेगा। ऐसे में अब काफ़ी सॉरी ऐसे में अब कॉपी बदलने की किसी भी तरह की आशंका खत्म हो जाएगी, ठीक है। बार कोडिंग से क्या होता है दोस्तों, आप लोग कॉपी नहीं बदल सकते हो, ठीक है। आप लोगों का बार कोड इसमें लगा हुआ रहता है, उससे आप कॉपी नहीं बदल सकते। ऐसा होता था पहले कि बाद में भी कॉपी उसमें चढ़ा दिया जाता था लिख के, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों कि प्रदेश सरकार ने पिछले साल से ही नकल पर नकेल कसना शुरू कर दिया था। सबसे पहले सभी परीक्षा केंद्रों को सीसीटीवी कैमरों से लैस किया गया था, साथ ही केंद्रों पर एसटीएफ को भी लगाया गया था, ठीक है। सख्ती का खासा असर परीक्षा परिणाम पर भी पड़ा था। इस बार से राजधानी में बार कोडिंग वाली कॉपियों का इस्तेमाल किया जाएगा। जिला विद्यालय निरीक्षक डॉक्टर मुकेश कुमार सिंह ने बताया कि बार कोडिंग वाली कॉपियों से कॉपी बदलने की संभावना पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी, ठीक है। जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि बार कोडिंग लगने से आप लोगों का कॉपी नहीं बदला जा सकता, यानी एक छात्र का जो कॉपी है दूसरे छात्र में नहीं जा सकता है। जिस छात्र का कॉपी है उसी छात्र मतलब उसके पास ही रहेगा, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। यदि कोई गड़बड़ी करने की कोशिश करेगा तो वो भी पकड़ा जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों कैसी कैसा कैसा नियम आप लोगों में लिया जा रहा है। उन्होंने बताया कि बगैर बार कोडिंग कॉपियों को जांचने में शामिल ही नहीं किया जाएगा, ठीक है। इससे कॉपी बदलने वाला फर्जीवाड़ा पूरी तरह बंद होगा। डीआईओएस के मुताबिक बार कोडिंग वाली कॉपियों के इस्तेमाल को लेकर बोर्ड पिछले साल से ही काफ़ी सकारात्मक है, ठीक है। तो यही था न्यूज़ दोस्तों। जो लोग दो जगह से रजिस्ट्रेशन किए हैं उनका रजिस्ट्रेशन जो है रद्द हो जाएगा। रद्द होगा क्या, रद्द हो चुका है दोस्तों, वो लोग परीक्षा से वंचित रह जाएंगे। जो लोग नहीं भरे हैं दोस्तों, जो लोग अपने मेहनत से परीक्षा में पास होना चाहते हैं, उनके लिए डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आने वाले दिनों में यहाँ पर प्रैक्टिस सेट भी करवाया जाएगा दोस्तों। कल ही से या एक सप्ताह के अंदर अंदर इस चैनल पे आप लोगों को मिलना स्टार्ट हो जाएगा प्रैक्टिस सेट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है।